इस्राइल ने इत का जवाब पत्थर से दिया ये काफी स्ट्रोंग स्टेटमेंट है क्योंकि इस्राइल के पास मिल्ट्री पावर भी है और दुनिया की सबसे हाई टेकनोलोजी भी मौझूद है और इस्राइल के पास पूरे वेस्टन देशों का सपोर्ट भी है अब इस्राइल कहां रुकेगा ये बात किसी को भी नहीं पता है अब गाजा का हाल कुछ ऐसा है ना वहाँ पर कोई बिजली है और इस्राइल ने उसे चार तरफ से गेर लिया गया है इस्राइल के डिफेंड मिनिस्टर ये बात बोलते हैं कि वहाँ कोई खाना नहीं पहुंताया जाएगा ना ही बिजली दी जाएगी अंत में आतंगवाजियों को सिर्फ सलेंडर ही करना पड़ेगा इस्राइल के अंदर करीब 1300 से ज्यादा दगों पर हमला किया गया हमाज ने छोटे छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ा था इसी सुनक जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने भी अपने ट्वीटर अकाउंट पर काफी स्ट्रोंग मैसेज दिया जो लोग हमास को सपोर्ट करते हैं और उन लोगों को फ्रीडम फाइटर मानते हैं वो लोग भी इसी अटेक के लिए कहीं न कहीं जिमेदार है इतना किलियर मेसेज देने के लिए भी एक अच्छा कासा जिगरा होना चाहिए इस्राइल और हमास का युद काफी पूरा ना ह यह लड़ाई जितनी लगती है वन साइट उतनी है नहीं इस्राइल के परदान मंतरी यह बात बोलते हैं कि जहां सरफ आतंगवादी चिपे होंगे वहां सरफ मिटी ही मिलेगी और यही हमें देखने को मिला है गाजा के उस एरिये पर हमला किया गया था जहां से मिसाइले लौंच की गई थी और खबरे यह आ रही है कि वहां पर 500 से जादा आतंगवादी को मार गिराया है साड़े 400 से जादा टारगेट को हिट किया है यहां तक हमास के आतंगवादी के लिडर के घर पर भी बम मारा गया ताकि वे भी अच्छे से चिप ना सके यहां तक हमास ने यह चेता हुनी दिये कि अगर अब एर अटेक हुआ तो एक एर अटेक के बदले एक एर होस्टेस की जान सली जाएगी उन्होंने इज्राइल ही ने बलकि कई फोर्नर लोगों को भी बंदी बनाया है जिन में से 14 अमेरिका के और 10 प्रांस के लोग है कुछ देस ऐसे हैं जो इरान को खुल कर सपोर्ट करता है जैसे कि इरान हमेशा से हमास को लगातार सपोर्ट करता है अमेरिका ने ये बात बोली है कि इरान हमेशा से ही हजबुला और हमास को लगातार सपोर्ट किया है और कतर जैसी कंट्री भी लगातार हमास को ही सपोर्ट करती है हमास के मिल्ट्री मेन मौमद अलहफ इस ओप्रेशन को अलक्सा फंड का नाम दिया गया है और उन्होंने ये बाद कहा कि हमास ने इसलिए अटेक किया क्योंकि इसरायलियों ने फिलस्तिन पर काफी अत्याचाया कियी फिलस्तिन की सरकार भी यही बात को लगातार सपोर्ट करती है लेकिन वे कभी भी आतनवादी को समर्थन दिये लगेर हमारी इंडिया सरकार भी लगातार यही बात बोल रही है हिस्टोरी कर देखेंगे तो साहे इंद्रा गांदी हो, राजीव गांदी हो, अटल ब्यारी बाजपाई हो या मनमोन सिंगो यहां तक की परदान मंती नरेंदर मोदी भी इसी बात को फॉलो करते हैं यह बहुत ही सरम की बात है कि कुछ लोग फिलिस्टीन वालों को फ्रीडम फाइटर के रूप में मानते हैं फिलिस्टीन पर जादती हुई है लेकिन इज्राइल की आम जनताओं को मार कर यह कभी भी बदला नहीं लिया जा सकता ऐसे टेरिरिजम को कभी भी जस्टीफाई नहीं किया जा सकता यह तक कि इज्राइल ने 14 मंजिल की इमारत पर एरिस्टाइक करने से पहले उस पर 10 मिनट की पहले वोर्निंग दी थी इस बिल्डिंग पर लेने वाले लोग इस बिल्डिंग को 10 मिनट के अंदर तोड़ दें इस पर बंग गिरने वाला है ऐसी वर्निंग इज्राइल लगातार अटेक होने से पहले लगातार देता है ताकि उसके अंदर सिविलियन लोगों की जान नहा जा पाए अब समझोते के मामले के अंदर फिलिस्टियों ने काफी देर कर चुकी है अब बस हमास सिर्फ एक ही कंडिशन के अंदर बच सकता है वो सिर्फ है सलेंडर आखिर इज्राइल के सामने सलेंडर करने पर हमास के लोगों की ही बलाई है जिसके अंदर बेगुना लोगों की ज जए रिंद